हेलो एवरीवन, तो ये हमारे एपी का थर्ड क्लास है। दो क्लास में हमने एपी में जो है टर्म ऑफ एपी, एपी क्या होता है ये सारा समझ लिया है। जिसने अभी तक वो क्लास नहीं देखा है वो देख ले, और पॉलिनोमियल का आप टेस्ट जरूर से दे दे, और एपी का भी टेस्ट बहुत जल्दी अवेलेबल हो जाएगा ऐप पे। मैं टेस्ट और ऐप दोनों का ही लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप वहां से भी ले सकते हो, ठीक है ना। अभी आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो है Sum of AP, और जो पहले से इस चैनल पे हैं उनको पता है कि हम लोग सीबीएसई क्लास टेन का सारा चीज पूरा maths करने वाले हैं, पूरा maths पूरा कंप्लीट करने वाले, ए टू जेड पढ़ने वाले हैं, maths सारा क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, डाउट क्लियर करने वाले हैं, टेस्ट लेने वाले हैं, सब कुछ होने वाला है mathematical adda के प्लेटफॉर्म पे। क्लासेस यहाँ पे और नोट्स और टेस्ट के लिए mathematical adda का ऐप जो कि प्ले स्टोर पे भी अवेलेबल है, ठीक है ना। तो अभी आते हैं एपी के सम पे। एपी पहले लिखते कैसे हो? पहला टर्म क्या होता है? ए। उसके बाद क्या लिखते हो? ए लिखने के बाद क्या लिखते हो? ए प्लस डी। फिर आ जाता है ए प्लस टू डी, फिर आता है ए प्लस थ्री डी, यही होता है ना। चलो ये किस तरफ जा रहा हूं मैं, हाँ यहाँ ठीक है, ये बढ़िया। ऐसे चलते जाते हैं। तो डी ऐड करते करते हम राइट साइड जाते हैं। तो ठीक इसी तरह डी सब्ट्रैक्ट करते करते लास्ट टर्म से वापस आओगे ना, मतलब अगर लास्ट वाला टर्म एनथ टर्म जो है वो एल है, तो उसके जस्ट पहले वाला टर्म क्या होगा? एल माइनस डी। उससे भी पहले वाला टर्म क्या होगा? एल माइनस टू डी। उससे भी पहले वाला टर्म क्या होगा? एल माइनस थ्री डी। अब एक बात समझना, पहला वाला टर्म और लास्ट वाला टर्म इन दोनों का जो सम है वो क्या है? ए प्लस एल है। अभी देखना मजा आ जाएगा। इसके बाद वाला भी अगर आप देखते हो तो सेकेंड और सेकेंड लास्ट का भी सम जो है वो ए प्लस एल है। डी डी कैंसिल, ये ए प्लस टू डी और ये एल माइनस टू डी, इन दोनों का भी सम ए प्लस एल है। यहां भी आ जाओ, थर्ड एंड थर्ड लास्ट वो भी ठीक है, थर्ड फ्रॉम द एंड और थर्ड फ्रॉम द बिगिनिंग। अब ये फोर्थ हो गया, sorry, so fourth from the beginning and fourth from the last दोनों ही, या फोर्थ फ्रॉम द एंड जो है उसका सम जो है वो ए प्लस एल ही है। तो मतलब ऐसा है कि एपी में भाई लेफ्ट साइड से और राइट साइड से अगर हम इक्वल डिस्टेंस पे देखते हैं बिगिनिंग और एंड से, तो उसका जो समेशन है वो बाबू हमेशा क्या होने वाला है? ए प्लस एल, यही होने वाला है। अब अगर मान लो, मान लो एन नंबर ऑफ टर्म्स है, एन नंबर ऑफ टर्म्स है अगर आपके पास, दस जूते हैं, यानी आप क्या बोलोगे, पाँच जोड़ी जूता है ना। पेयर कितना, आधा ना, जितना नंबर होगा उसका आधा पेयर। तो अगर एन है तो एन बाई टू हो जाएगा पेयर्स, एन टर्म्स के लिए एन बाई टू पेयर्स। अब एक और बात समझो, एन टर्म्स के लिए तो एन बाई टू पेयर्स हो गया, ठीक है। हर पेयर का सम कितना है, ए प्लस एल, तो टोटल समेशन कितना हो जाएगा, टोटल समेशन क्या हो जाएगा, N by two plus into A plus L. तो ये हो गया सम का। सो एस एन का फॉर्मूला कहाँ से आया वो समझ में आ गया। अब ये एन टर्म है एल, तो हम एल को लिख ही सकते हैं A plus N minus one D. अब देखो आज मतलब ट्यूसडे एंड सैटरडे में हमारा एपी खत्म हो जाएगा, नॉर्मल समेशन तक का भी, और नेक्स्ट ट्यूसडे हम एपी से रिलेटेड जितना भी एमसीक्यू ट्रिक्स हो सकता है वो देखने वाले हैं। MCQ tricks and ten MCQ questions हम लोग वहां पे करने वाले हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट ट्यूसडे तो और इंपॉर्टेंट होने वाला है। टोटल उन्होंने पांच क्लास में एपी खत्म किया है, ठीक है, करने वाले हैं समझ लो। इसके बाद आप बताओ मैं कौन सा चैप्टर आपके लिए शुरू करूं, वो भी कमेंट में आप बताओगे, ठीक है ना, कि एपी खत्म होने के बाद कौन सा स्टार्ट होना चाहिए, आपको कौन सा पहले चाहिए, होना तो सब कुछ है। तो चलो इसके बाद वाला क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट मैं यहाँ डाल सकता हूँ ना एल के जगह, तो मैं अगर इसको डाल देता हूँ तो ये क्या हो जाता है, एन बाई टू, यहाँ ए है, यहाँ भी a plus N minus one D हो गया, यानी जो सम है वो हो गया two A plus N minus one D. तो सम का ये भी एक फॉर्मूला हो सकता है, ये भी हो सकता है, जिसमें लास्ट टर्म पता हो, जिसमें लास्ट टर्म पता हो उसमें हम लोग ये यूज कर लेंगे, और जिसमें हमें कॉमन डिफरेंस पता हो उसमें हम ये यूज कर लेंगे, जिसमें एन पता हो, एन तो सब में ही पता होना चाहिए, ए सब में पता होना चाहिए, बट जिसमें लास्ट टर्म गिवन है उसमें पहला वाला, और जिसमें लास्ट टर्म नहीं पता है, एन पता है, डी पता है, ए पता है, तो ये वाला, मतलब दोनों फॉर्मूला एक ही है, रीराइट किया जाता है बस, ठीक है ना। तो हमें जैसा जरूरत हम वैसा यूज करेंगे फॉर्मूला। तो चलो Sum of AP समझ में आ गया। आज भी कुछ क्वेश्चंस देखने वाले हैं, सैटरडे तो हम क्वेश्चन ही देखने वाले हैं, किसका, एपी का ही, सम का ही, Sum of AP का ही। So find the sum of the following eight three minus two up to twenty two terms, up to twenty two terms. तो भाई 22 टर्म्स तक ले जाना है इसको। पहला बात है कि ए का वैल्यू कितना है, 8 है, डी कितना है बाबू, three minus eight that is five, नहीं माइनस फाइव, तो कॉमन डिफरेंस तो माइनस फाइव हो गया। एन का वैल्यू कितना है, 22, तो ए पता है, डी पता है और एन पता है, यानी ये जो सेकंड वाला फॉर्मूला है ये वाला यूज करेंगे हम लोग, यानी हम लोग जो यूज करेंगे उसके बाद क्या हो जाएगा, S is equal to N by two, ठीक है ना, टू इंटू ए, मतलब पहले तो मैं फॉर्मूला ही लिख देता हूँ, एन माइनस वन डी, फिर एक स्टेप बाद फॉर्म वैल्यू पुट करता हूँ। सो ट्वेंटी टू बाई टू, ठीक है, इधर पे हो गया टू और यहाँ हो गया eight plus twenty one, twenty two minus one minus five, तो, तो टू और ये इलेवन टाइम्स हो गया, ये है सिक्सटीन माइनस हंड्रेड एंड फाइव, ठीक है, हंड्रेड एंड फाइव तो फिफ्टीन ही हटाते इसमें से तो नाइन्टी हो जाता है, यानी माइनस एटी नाइन है ये, eleven into minus eighty nine, तो माइनस तो रहने ही वाला है बाबू, माइनस तो रहने ही वाला है, नाइन तो इधर नाइन सेवनटीन प्लस सेवन और वन और ये नाइन, ठीक है, आप अपने हिसाब से मल्टीप्लाई कर लेना, ठीक है ना। हम लोग वो जितना भी मल्टीप्लीकेशन का ट्रिक वगैरह होता है उसका तो शॉर्ट्स में आपको वीडियोस अवेलेबल है, आराम से देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो समेशन है वो हो जा रहा है मेरा कितना, माइनस नाइन सेवेंटी नाइन। कैसे किया, सबसे पहले ए क्या था, एट था, डी कितना था मेरा माइनस फाइव, क्योंकि एन का वैल्यू दिया हुआ है, और यहाँ से फिर मतलब एन का वैल्यू दिया ही हुआ है ट्वेंटी टू, और डी का वैल्यू थ्री माइनस एट से माइनस फाइव आ गया। फिर हमने ये फॉर्म पुट कर दिया है ट्वेंटी टू बाई टू यानी कि इलेवन, ठीक है ना, और two into eight sixteen and twenty one into minus five is one zero five, eighty nine से फिर मल्टीप्लाई हो गया, खत्म बात। दूसरा वाला भी वैसा ही है, थर्टी सेवन है, माइनस थर्टी सेवन है, माइनस थर्टी थ्री है, minus thirty seven minus thirty three minus twenty nine, और इसको अप टू ट्वेल्व टर्म्स लेना है, अप टू ट्वेल्व टर्म्स। तो मेरा ए कितना है भाई, ए है मेरा माइनस थर्टी सेवन, डी है मेरा minus thirty seven minus of minus thirty seven, यानी कि माइनस थर्टी सेवन प्लस में ये हो गया थर्टी सेवन यानी फोर। देखो यहाँ पे डी नेगेटिव था, यहाँ डी पॉजिटिव है, ठीक है ना। अभी एन का वैल्यू कितना है ट्वेल्व, तो चलो डाल देते हैं एस के फॉर्मूला में ट्वेल्व बाई टू। अब डायरेक्ट लिख रहा हूँ मैं, फॉर्मूला नहीं लिख रहा क्योंकि फॉर्मूला आप, आप देख चुके हो। So two into minus thirty seven plus n minus one means eleven into four, ठीक है ना, वही था ना, n minus one into D plus two A N by two. तो इधर ये सिक्स हो गया, माइनस ये कितना है भाई, minus thirty seven into two कितना होता है, माइनस सेवेंटी फोर, and plus forty four, यानी ये कितना हो गया सिक्स इंटू माइनस थर्टी, यानी माइनस हंड्रेड एंड एट, ठीक है ना। तो ट्वेल्व टर्म तक लेना है तो कुछ एक टर्म्स हो सकता है पॉजिटिव भी आ जाएगा इसका, ठीक है ना, समझ में आ रहा बात। सो माइनस थर्टी सेवन था, इधर पे फोर था, पहला वाला टर्म ले लिया हमने, इलेवन से फोर को मल्टीप्लाई कर दिया, फोर्टी फोर हो गया, फिर ये थर्टी है तो ये हंड्रेड एंड एट, एट नहीं है, <laughs> हंड्रेड एंड एट नहीं, थर्टी से मल्टीप्लाई होता hundred and eighty, minus hundred and eighty, ठीक है ना। चलो find the sum of this. अब यहाँ पे n का वैल्यू नहीं दिया हुआ, बट हमें n तो हर हाल में चाहिए ही, तो n तो निकालना ही पड़ेगा भाई, ठीक है ना। बट हम यहाँ पे आराम से फिर n निकालने के बाद फॉर्मूला कौन सा यूज कर लेंगे, a प्लस एल का, वो आसान पड़ेगा। समझ में आ रहा बात? काम वो करेंगे जो आसानी से हो जाए, ठीक है ना, थोड़ा सा दिमाग लगा के काम करना है। हम्म? तो a हो गया अपना क्या सेवन, d क्या है ten and half minus seven, पता ही है ये क्या हो गया थ्री एंड हाफ हो गया। या मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूँ, that is seven by two, ये भी लिख सकता हूँ मैं इसको आराम से लिख सकता हूँ नहीं ना। चलो अभी एल का फॉर्मूला या ए एन का फॉर्मूला क्या था, मान लेते हैं इसमें एन टर्म्स है, तो a plus n minus one d, तो ये तो बाबू एटी फोर, ए का वैल्यू कितना सेवन, ए का वैल्यू कितना है सेवन, एन कितना नहीं पता, डी कितना सेवन बाई टू। समझ में आ रहा बात? Eighty four minus seven equal to n minus one, seven by two, seventy seven हो गया ना ये सेवेंटी सेवन। ये वाला चीज तो हम लोग पिछले क्लास में भी सीख चुके हैं ना कि एन कैसे निकाला जाता है। अब ये हो जाएगा two by seven n minus one, so n minus one equal to twenty two, तो एन कितना हो गया ट्वेंटी थ्री। तो एन निकालना हमारा मेन अल्टीमेट गोल तो नहीं है, एन निकालना है क्योंकि हमें समेशन चाहिए था। तो एस क्या हो जाएगा, S is N by two. अभी फर्स्ट एंड लास्ट दोनों पता है तो ये वाला यूज करेंगे, seven and eighty four, seven and eighty four, यहाँ पे हो गया ट्वेंटी थ्री बाई टू, मिला लो इधर, सेवन एंड हाफ था, सेवन एंड हाफ है, यहाँ पे एटी फोर है, यहाँ सेवन है, सब्ट्रैक्ट करो ये माइनस सेवेंटी सेवन, फिर टू बाई सेवन तो ट्वेंटी टू, तो एन इक्वल टू ट्वेंटी थ्री आ गया, ट्वेंटी थ्री डाल देते हैं, सेवन और ये हो गया मेरा नाइन्टी वन, यहाँ पे twenty three divided by two, तो ट्वेंटी थ्री इंटू नाइन्टी वन कर लेते हैं यहाँ, नाइन्टी वन इंटू ट्वेंटी थ्री कितना हो रहा है, ninety one into twenty three, so three से तो ये थ्री थ्री नाइन ट्वेंटी सेवन, ठीक है, और यहाँ पे one ninety two, one eighty two, sorry, वन एटी टू मतलब टू से कर लो ना मल्टीप्लाई नाइन्टी वन तो थ्री यहाँ पे नाइन यहाँ पे ज़ीरो यहाँ पे two. So two zero nine three by two two zero nine three by two means one zero four six point five divided by two कर दिया। ठीक है, फिर वही बात है मल्टीप्लीकेशन डिवीज़न तो यहाँ बैठ के आपको सिखाया नहीं जा रहा है तो ये सब थोड़ा तो अपने लेवल पे आपको करना है। ठीक है ना, दो क्वेश्चन आपका हो गया कंप्लीट और दो करने वाले हैं और एक आपके लिए है होमवर्क। ठीक है ना, solve for x one four seven ten up to x, क्या है x अपने को नहीं पता, तो सबसे पहला बात यह है कि हम लोग समझ लेते हैं कि समेशन ही दिया हुआ है 287 और हम लोगों को चाहिए n का वैल्यू। ठीक है, तो हम लोग को चाहिए n का वैल्यू, तो हम लोग को पता है कि d कितना है भाई, ये तो हम लोग इससे भी निकाल ही सकते हैं हम लोग, बट n नहीं पता है तो वो भी नहीं निकलेगा। तो सबसे पहले d निकाल लेते हैं, four minus one that is three, और a कितना है अपना वन है। ये दो चीज जब समझ में आ जाता है तो मेरे पास अगर समेशन 287 दिया हुआ है तो मैं लिखता हूँ 287 is equal to n by two twice of a plus n minus one d. अब जो वैल्यूज जानते हैं वो बैठा देंगे, एन बाई टू यहाँ पे हो गया टू इंटू वन, यहाँ पे हो गया n minus one, n minus one, n का वैल्यू ही तो चाहिए, d का वैल्यू है थ्री, तो टू मल्टीप्लाई कर दो इधर, फाइव सेवेंटी फोर हो गया ये। टू मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये वाला जो टू है ये इधर ले जाके मल्टीप्लाई कर देते हैं, फाइव सेवेंटी फोर हो गया, ठीक है ना। और अभी देखो, और देखो यहाँ पर n है, यहाँ two plus two n minus three है, यानी टू एन, पहले तो इसको और ब्रेक कर लेते हैं, टू एन माइनस वन और इंटू में है n, two n square minus n, five seventy four. अब अभी अभी आपने वो पॉलिनोमियल तो देखा ही है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी सॉल्व कर ही लेंगे आप लोग, ठीक है ना। तो two n square minus n, ठीक है ना, two n square minus n है तो two n square minus n minus five seventy four equal to zero. पहला बात है ये टू तो है ही और एक टू है ही, फैक्टराइज करना मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन, तो 574 में एक और टू आ ही जाएगा 287। अब यहाँ से देख लेते हैं इसमें क्या है, इसमें तो एक लास्ट में सेवन है, ठीक है, ये 17 भी है, सेवनटीन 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 दिख रहा है क्या, 17 कौन सा से होगा ये, Two eighty seven, two eighty seven तो बड़ा अजीब सा नंबर दिख रहा है, ये टू एटी सेवन से ही आया था, कोई बात नहीं है, देखते हैं टू एटी सेवन को कैसे फैक्टराइज किया जा सकता है। पहला बात है कि प्राइम नंबर तो नहीं है ना, ये नहीं होना भी नहीं चाहिए यहाँ के लिए। So two eight ten and seven इससे तो नहीं जाने वाला, सेवनटीन से अगर देखें तो भी नहीं जाने वाला है, नाइनटीन ट्वेंटी थ्री ये किसी प्राइम नंबर से ही कैंसिल आउट होगा। ट्वेंटी थ्री से करेंगे तो नहीं, थर्टी वन से होगा क्या, थर्टी वन से पॉसिबल है क्या, नहीं होगा तो फिर B square minus four A C use कर लेंगे, श्रीधर आचार्य यूज़ कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम क्यों वेस्ट करें। सीधा n is equal to one plus minus square root of B square मतलब one minus four A C में प्लस हो गया, फोर एंड टू एट हो गया, ये लंबा जा रहा है, फाइव सेवेंटी फोर, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू, एन का वैल्यू फ्रैक्शन में तो आएगा नहीं, ऐसा बात ये है चार हज़ार ऐसे ही हो गया, बहुत लंबा कैलकुलेशन जा रहा है ये। So one plus minus five seventy four into eight, अब यहाँ पे एट तो यहाँ पे थ्री हो गया, फिफ्टी सिक्स तो फिफ्टी नाइन हो गया, और एट फाइव तो फोर्टी, फोर्टी थ्री नहीं है, थर्टी टू तो टू, ठीक है, टू एटी सेवन सारा कैलकुलेशन सही है ना। अरे यहाँ एक गड़बड़ है बाबू, ये थ्री एन ना होगा, ये थ्री से जब मल्टीप्लाई होगा तो थ्री एन होगा, यहाँ भी थ्री एन होगा, और यहाँ पर बाकी सब ठीक है ना, थ्री है, थ्री है, थ्री है, थ्री है, तो ये थ्री एन है, तो ये भी थ्री एन है, तो ये भी थ्री एन है, तो ये थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, बहुत बड़ा कैलकुलेशन हो जाएगा। तो देखते हैं एक बार, एक बार और ट्राई कर लेते हैं कि कोई मिडिल टर्म फैक्टर मिल रहा है क्या इसका, मिलना चाहिए, मिलना चाहिए, नहीं तो बहुत लंबा कैलकुलेशन जाएगा, नहीं होगा तो फिर करना ही पड़ेगा, बट एक और ट्राई ले लेते हैं क्योंकि सिक्स इधर है, two eighty seven, two eighty seven, अरे प्राइम से जाएगा ये तो समझ में आता है, थोड़ा बड़ा, और ये सेवन से भी तो जा रहा है, सेवन से, सेवन से अगर हम देखें, सेवन से ये फोर टाइम्स, ठीक है, और one, forty one times, so forty two and forty one, चलो, so three n square minus forty two n plus forty one n minus five seventy four. चलो बात समझ में आ रहा है ना, मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन तो पता ही होगा सबको, ठीक है।
अब कुछ नहीं करना है, थ्री एन को कॉमन लेना है तो n minus fourteen plus forty one को कॉमन लेना है। और अपने वो ये बात पता होता है ना कि मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन में कि जो यहाँ आया है वही यहाँ भी आने वाला है, जो आया है वही आने वाला है, और वो आज भी जाएगा n minus fourteen is equal to zero, three n plus forty one. काम अभी यहीं ख़त्म नहीं हुआ है बाबू, यहाँ से तो अभी एन का वैल्यू आएगा जो हम यहीं से लेंगे। क्यों लेंगे? चंदा मामा बोल के गए थे इसीलिए हम लोग यहाँ से लेंगे, यहाँ से नहीं लेंगे, ऐसा नहीं है। Three n plus forty one equal to zero जब करोगे तो थ्री एन हो जाएगा माइनस फोर्टी वन, एन का वैल्यू हो जाएगा minus forty one by three, but n का वैल्यू एक होना चाहिए, नेचुरल नंबर जो चाहिए नहीं है, बस ये है, यानी एन का वैल्यू है फोर्टीन। अब अगर एन का वैल्यू फोर्टीन है तो ये मेरा फोर्टीन्थ टर्म ही ना है भाई, तो निकाल लेते हैं ये फोर्टीन्थ टर्म क्या होने वाला है। तो फोर्टीन्थ टर्म एच जो होने वाला है one plus thirteen a plus n minus one d ना, तो one plus fourteen, fourteenth term मतलब वन प्लस थर्टीन डी यानी one plus thirty nine that is forty. मिलाना चाहते हो तो मिला लो, ठीक है। तो फोर्टीन टर्म्स था divided by two a plus l मतलब वन प्लस फोर्टी, यहाँ seven, forty one into seven two eighty seven. तो मेरा जो आंसर आया है एच का वैल्यू फोर्टी जो कि पूछा गया था वो सही है। समझ में आ गया बात? चलो अब एक last question. If the sum of first six terms of an AP is 36 and that of first 16 terms is 256, then the sum of first 10 terms is, ठीक है, मतलब S6 का वैल्यू जो है वो है 36। S6 मतलब sum of first six terms, इसमें क्या होता है सिक्स बाई टू, मैं यहीं लिख देता हूँ, six by two, two a plus five d, यही है ना भाई, two a plus n minus one d. So two a plus five d ये इधर आके डिवाइड हो जाएगा तो ट्वेल्व बनेगा। एक इक्वेशन दे दिया हमको, एक और इक्वेशन देगा, एक और इंफॉर्मेशन एस ट्वेल्व, ट्वेल्व है कि सिक्सटीन है, sum up to sixteen terms is is sum up to 16, 16 terms is 256. So देखो एक चीज समझ में आ रहा है ना, दो इंफॉर्मेशन है, दो ही तो अननोन है, ए और डी। ए और डी निकाल देंगे तो फिर किसी भी तरह किसी भी एपी को बता सकते हैं हम, कोई भी एपी बता देंगे। उसका कितना भी नंबर ऑफ टर्म्स चाहिए, कौन सा टर्म चाहिए वो भी बता सकते हैं, ए और डी पता है तो। और किसी भी नंबर तक का समेशन, 58 टर्म, 100 टर्म का भी समेशन, हजारों टर्म का समेशन हम बता सकते हैं अगर हमको ए और डी पता है तो। तो अभी 16 बाई टू यहाँ पे क्या हो जाएगा, two A plus sixteen minus one यानी कि fifteen D is equal to two fifty six. ये तो 8 हो गया भाई। Two A plus fifteen D is equal to two fifty six divided by eight, two fifty six divided by eight कितना हो गया ये 32। अब देखो यहाँ पे टू ए के जगह पे मैं लिख ही सकता हूँ two A is equal to, two A is equal to, अब बस सॉल्यूशन है, हाँ। सो ट्वेल्व माइनस फाइव डी लिख सकता हूँ मैं यहाँ से। तो यहाँ भी टू ए के जगह पे मैं twelve minus five D put कर देता हूँ, twelve minus five D. So twelve minus five D plus fifteen D equal to thirty two, यानी ten D is equal to thirty two minus twelve और ten D is equal to twenty और D is equal to two. तब ये चीज पता चल गया है कि डी का वैल्यू जो है वो 2 है, डी का वैल्यू जो है वो 2 है। अब यहाँ अगर डी का वैल्यू 2 है तो टू ए कितना है, twelve minus ten, two into five ना, फाइव डी, फाइव इंटू टू, तो ये 2 हो गया, टू ए का वैल्यू तो ए का वैल्यू तो 1 आ गया। तो बाबू ए का वैल्यू आपका है 1, ए का वैल्यू है 1, डी का वैल्यू है 2, ए भी मिल गया और डी भी मिल गया, तो अब सम ही तो निकालना है। तो sum up to first 10 terms, ten by two, two into one plus ten minus one यानी कि 9, सीधा लिख देता हूँ मैं अब 9, डी का वैल्यू है 2 यानी टू प्लस एटीन और इधर हो गया 5 यानी five into twenty, so hundred हो गया इसका sum up to first 10 terms. ठीक है, और अगर बोला जाए ये 1 है और यहाँ पे थ्री है, वन और थ्री और फाइव यही है एपी। अब यहाँ पे हल्का सा एक चीज बताता हूं मैं, sum up to n odd numbers कभी भी होता है ना तो वो एन स्क्वायर होता है। एन ऑड नंबर्स का जो सम होता है वो एन स्क्वायर होता है। तो देखो यहाँ 256 था 16 टर्म्स तक, यानी ये 16 का स्क्वायर था, 6 टर्म्स तक ये 6 का स्क्वायर था। तो अगर एमसीक्यू रहा तब तो डायरेक्ट हम करेंगे कि ये क्या हो जाएगा, ऑड नंबर्स ही है, 10 का स्क्वायर 100 कर देंगे। ठीक है, समझ में आया। यहाँ जितना टर्म अगर उसी का स्क्वायर सम आता है, यहाँ जितना टर्म उसी का स्क्वायर यहाँ पे सम आता है, इसका मतलब ये है भाई, इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो है ये एन ऑड नंबर्स है ये सीरीज। ठीक है ना, समझ में आया बात। तभी एक और चीज समझो कि ये वाला जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। इसका आंसर आपको कहाँ बताना है, कमेंट में। और क्या करना है, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना है, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताना है कि ये जो है क्लासेस ऐसे चल रहा है। ठीक है, अगर कोई भी चीज़ आपको नहीं समझ में आता है तो उसके बारे में बताओ। नेक्स्ट हम सैटरडे भी मिलेंगे ऐसे ही फाइव क्वेश्चंस के साथ, बढ़िया क्वेश्चंस के साथ Sum of AP पे। और उसके बाद वाले दिन, उसके बाद मतलब ट्यूसडे हम लोग जो है टेन एमसीक्यू क्वेश्चंस करने वाले हैं और एमसीक्यू पे एपी का ट्रिक समझने वाले हैं। उसके बाद मतलब समझ रहे हो चार पांच क्लास में लगभग दो घंटे में ढाई घंटे का टाइम लेके दो ढाई घंटे अगर आप ट्यूशन में जाते हो तो अगर आपका यही चीज पाँच घंटे में होगा जो यहाँ पे ढाई घंटे में होगा, पाँच क्या वहाँ छः घंटा लग सकता है। क्योंकि मैं भी जो ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ तो क्या करता हूँ, वो टीचर कुछ अलग नहीं कर रहे, मैं भी ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ तो मैं क्या करता हूँ, क्वेश्चंस देने के बाद मतलब समझाने के बाद क्वेश्चंस सामने वाले वो बनाने के लिए देता हूँ स्टूडेंट्स को, तो वो वो भी टाइम उसी क्लास पीरियड में होता है ना, उसी क्लास के ड्यूरेशन में होता है, तो इसलिए वो क्लासेस बड़े लगते हैं। ठीक है, तो यहाँ का आपका रिकॉर्डेड जो है थर्टी मिनट्स का class is as good as वो सेवेंटी मिनट्स था, एट्टी मिनट्स था ऑफलाइन क्लास। ठीक है ना, तो इसको अच्छे से करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करो और टेस्ट जरूर देना, टेस्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलो फिर मिलते हैं सैटरडे को, ऐसे ही अच्छे से रहो, पढ़ते रहो, और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, और यहीं तक मत रुकना, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में। Thank you.